नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत और england के बीच में खेले जा रहे पांचवें TEST MATCH के तीसरे दिन के live score अपडेट और highlights में। दोस्तों, england के खिलाफ एजबेस्टन में खेले जा रहे पांचवें TEST MATCH के तीसरे दिन टीम india ने match में अपनी पकड़ मजबूत कर ली। तीसरे दिन का खेल समाप्त होने तक टीम india ने अपनी दूसरी पारी में तीन विकेट खोकर 125 रन बना लिए। दोस्तों, भारत के पास कुल बढ़त दो सौ सत्तावन रन की हो चुकी है। rishabh pant तीस और चेतेश्वर पुजारा पचास रन बनाकर क्रीज पर टिके हुए हैं। दोस्तों, तीसरे दिन चौरासी रन पर पांच विकेट से आगे खेलते हुए england की टीम अपनी पहली पारी में दो सौ चौरासी रन बनाकर ढेर हो गई। जॉनी बेयरस्टो ने england के लिए सबसे ज्यादा एक सौ छह रनों की पारी खेली। उनके अलावा सैम बिलिंग्स ने छत्तीस, जो रूट ने इकतीस, बेन स्टोक्स ने पच्चीस रन की पारियां खेली। दोस्तों, भारतीय तेज गेंदबाजों के सामने england के बल्लेबाज खुलकर रन नहीं बना सके। मोहम्मद सिराज सबसे सफल गेंदबाज रहे, उन्होंने चार विकेट हासिल किए। वहीं जसप्रीत बुमराह ने तीन, मोहम्मद शमी ने दो और शार्दुल ठाकुर ने एक विकेट हासिल किया। दोस्तों, पहली पारी में एक सौ बत्तीस रन की बढ़त के बाद दोबारा बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही। शुभमन गिल पहले ही ओवर में एंडरसन की गेंद पर स्लिप पर जॉनी बेयरस्टो के हाथों कैच दे बैठे। इसके बाद पुजारा ने एक छोर थामा, लेकिन दूसरे छोर पर थोड़ी देर बाद हनुमा विहारी और virat kohli ने उनका साथ छोड़ दिया। स्टुअर्ट ब्रॉड का शिकार वे दोनों बन गए। उन्होंने उन्होंने ग्यारह और बीस रन बनाए। दोस्तों, virat kohli बीस रन बनाकर बेन स्टोक्स की गेंद पर स्लिप में जो रूट के हाथों लपके गए। इसके बाद पुजारा और पंत ने पारी को संभाला। दोनों ने चौथे विकेट के लिए सतासी गेंदों में अर्धशतकीय साझेदारी पूरी कर ली। दोनों ने पैंतीस पॉइंट चार ओवर में सौ रन के पार पहुंचा दिया। इसके बाद पुजारा ने एक सौ उनचालीस गेंदों पर अपना अर्धशतक भी पूरा कर लिया। इस दौरान उन्होंने पांच चौके जड़े। यह england में उनका पांचवा और करियर का तैंतीसवां अर्धशतक है। दोस्तों, england को पहली पारी में दो सौ चौरासी रन पर समेटने के बाद दोबारा दोबारा बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही। टीम india ने पारी की तीसरी ही गेंद पर शुभमन गिल का विकेट गंवा दिया। गिल चार रन बनाकर एंडरसन की गेंद पर स्लिप पर लपके गए। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है भारत को दूसरी पारी में england को कितना लक्ष्य देना चाहिए? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रेडिक्शन जरूर लिखिए। सही प्रेडिक्शन देने वाले पांच भाग्यशाली विजेताओं को दिया जाएगा पांच सौ रुपए का नगद पुरस्कार। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप इस match को live देखना चाहते हैं तो आप इसे sony liv की एप्लीकेशन पर live देख सकते हैं। इन सब के अलावा दोस्तों, अगर आप इस match के live score अपडेट और highlights जानना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको समय समय पर match से जुड़ी और cricket जगत की सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।